ये स्टूडेंट्स, इससे पहले मैंने आपको Language Development टाइप्स के बारे में दोनों का ओवरव्यू दिया था। अब मैं डिटेल के साथ वन बाय वन इन दोनों जो टाइप्स हैं Language Development की उनके बारे में बात कर कर रहा हूँ। और जो इसमें पहली टाइप है Referential Language Development. तो children at first express only words after words joining them, यानी बच्चे जो हैं सबसे पहले अल्फाज के का इजहार करते हैं और वर्ड्स अल्फाज की सूरत में, वर्ड्स की सूरत में वो इजहार करते हैं, बात करते हैं और तब उसके बाद उनको बाद में उनको ज्वाइन करते हैं सेंटेंसेस की शक्ल में। और पहले वो टू वर्ड्स के सेंटेंसेस बोलते हैं और फिर थ्री वर्ड्स के सेंटेंसेस की शक्ल में वो ज्वाइन करके फ़िक्रा मुकम्मल करते हैं और इस तरह वो अपने आप को उसका यानी इस लैंग्वेज टाइप में वो अपनी कम्युनिकेट करते हैं। और ये जो स्टाइल है, रेफरेंशियल स्टाइल है, ये लैंग्वेज एक्विजिशन का एक राइट टाइम स्टाइल है, ठीक है। और learning language with children use language for the first part of the label objects, यानी क्या करते हैं ये बच्चे ऑब्जेक्ट्स और पीपल को लेबल करते हैं और इस तरह वो अपनी वोकैबुलरी में वोकैबुलरी को सीखते हैं और वोकैबुलरी के ज़रिए वो इसमें इजाफ़ा करते हैं। तो जो ऑब्जेक्ट्स हैं और पीपल उनको लेबल करते हैं वर्ड्स के साथ और इस तरह अपनी, और ये राइट टाइम है जो लैंग्वेज सीखने का इस टाइप ऑफ लैंग्वेज में। अच्छा, ये यंग चिल्ड्रन में ये स्टाइल यूज़फुल होता है because the way they extend their vocabulary, यानी वो अपनी अंडरस्टैंडिंग ऑफ वोकैबुलरी में को एक्सटेंड करते हैं। वो समझते हैं कि हमारी जो वोकैबुलरी है वो ऐड हो रही है, हम ज़्यादा अल्फाज सीख रहे हैं और उनकी इस तरह मतलब Language Development में जो उनकी वोकैबुलरी में इजाफ़ा हो रहा है। और जो टोडलर्स होते हैं, टोडलर्स उन बच्चों को कहा जाता है जो एक से तीन चार साल तक के एज के दरमियान होते हैं। तो with referential language style use vocabulary to refer objects, तो यानी वो ऑब्जेक्ट्स और लोगों को लेबल करने के लिए वोकैबुलरी का इस्तेमाल करते हैं और इसकी मदद से वो अपनी स्पीच को स्ट्रक्चर करते हैं और इस गोल के साथ कि उन्होंने लैंग्वेज अंडरस्टैंड कर ली है, ये वो अंडरस्टैंड कर रहे हैं, यानी ये उनका एक गोल होता है जिसके तहत वो ये सीखते हैं कि हम लैंग्वेज सीख रहे हैं। तो इस लिहाज से ये जो डेवलपमेंट Language Development की ये टाइप है, ये एक यूज़फुल है।
टोडलर्स के लिए और लैंग्वेज एक्विजिशन के टाइप जो पीरियड है उसमें ये ज़्यादा। और आगाज़ में they use more single words, gradually building longer phrases, यानी आहिस्ता आहिस्ता वो लॉन्गर फ्रेजेस यूज़ करते हैं, बनाते हैं और देन सेंटेंसेस, जैसे मैंने पहले भी बताया कि दो वर्ड्स के सेंटेंसेस, तीन वर्ड्स के सेंटेंसेस जिसमें वो अपनी बात का इजहार करते हैं। और ये भी एक अहम बात ये है कि इस लेवल पे जो स्टूडेंट्स होते हैं इस टाइप ऑफ लैंग्वेज के, वो अपने एडल्ट्स के साथ ज़्यादा इंटरेक्शन करते हैं अपने पीयर्स के मुकाबले में, यानी अपने जो उनके हमजोली होते हैं या उनके साथी होते हैं उनकी बजाय एडल्ट्स के साथ वो ज़्यादा बातचीत करना पसंद करते हैं और एक्शन वर्ब्स यूज़ करते हैं। वो एक्शन वर्ब्स यूज़ करते हुए can reference an event in the word, यानी वो वर्ड के ज़रिए किसी इवेंट का रेफरेंस दे सकते हैं, उसके ज़रिए वो बात कर सकते हैं और इस तरह वो इजहार करते हैं, डिपिक्ट करते हैं। Tickle by someone else to establish, यानी someone being tickled by someone else, और to establish this reference word language, यानी ये जो लैंग्वेज का ये स्टाइल है जिसमें वो पहली बात ये है कि Language Development में वो अपने एडल्ट्स से ज़्यादा करते हैं, वो फर्स्ट में सिंगल वर्ड्स यूज़ करते हैं, देन वो फ्रेजेस में वो ऐड करते हैं, यानी उनको टू वर्ड सेंटेंसेस की सूरत में ज्वाइन करते हैं, देन थ्री वर्ड्स सेंटेंसेस में ज्वाइन करते हैं। और अहम पर्पज़ ये है कि चीज़ों को ये लेबल करते हैं और अपनी वोकेबलरी में वो यूज़ करते हैं और वर्ड्स के ज़रिए वो इवेंट्स के बारे में उनको इजाफ़ा मतलब वो इजहार करते हैं, वो बता सकते हैं।